अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे chapter number 17 carbon compounds containing oxygen in functional groups के बारे में। अगर आपने ECAT या MDCAT की तैयारी अभी तक स्टार्ट नहीं की है तो यार कब स्टार्ट करोगे? नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओ, playlist की लिंक मौजूद है, वहाँ पर सारी केमिस्ट्री की वीडियोस आपको लाइन से मिल जाएंगी, तो आप वो सारी वीडियोस देखकर अपनी तैयारी बेहतर बना सकते हो। इसी तरह से उसी डिस्क्रिप्शन में आपको एक और लिंक मिलेगी जो आपको maqsad app की तरफ ले जाएगी। वहाँ पर ECAT या MDCAT का कोर्स बाय करो और 6000 प्लस MCQs की तैयारी करो। हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। चैप्टर नंबर 17, चैप्टर नंबर 17 है carbon compounds containing oxygen in functional groups के बारे में, यानी कि वो कार्बन कंपाउंड्स जिनके फंक्शनल ग्रुप में ऑक्सीजन आता है, जैसे कि Alcohols, ईथर्स, कार्बोनाइल कंपाउंड्स या कार्बोऑक्साइल कंपाउंड्स। तो आइए ज़रा डिस्कस करते हैं। अगर हम बात करते हैं उन कार्बन कंपाउंड्स की जिनके फंक्शनल ग्रुप में ऑक्सीजन आता है, तो उसके अंदर Alcohols हो सकते हैं। Alcohols का फॉर्मूला हो जाएगा R O H, O H functional group है अल्कोहल का। अगर हम बात करते हैं ईथर्स की, तो ईथर का फॉर्मूला हो जाता है आर ओ आर, यानी इसका फंक्शनल ग्रुप हो जाता है ऑक्सीजन। तो यहाँ पर ये हो जाएगा आर ओ आर ईथर। और इसी तरह से R C double O H, R C double H carboxylic acids का फंक्शनल ग्रुप है, C double H functional group है कार्बोक्सिलिक एसिड्स का। और फिर R C double O R, ये जो सी डबल ओ है ये फंक्शनल ग्रुप है ईस्टर्स का। दोनों अल्काइल ग्रुप्स डिफरेंट भी हो सकते हैं, इसीलिए एक अल्काइल ग्रुप को ऐसे ही लिखा है और दूसरे अल्काइल ग्रुप के ऊपर स्लैश डाल दी गई है। अगर हम बात करते हैं ईस्टर्स के बाद दूसरी फैमिलीज की, जैसे कि आर सी एच ओ, तो आर सी एच ओ फॉर्मूला है अल्डिहाइड्स का और R C double bond with O साथ में एक आर, ये हमारे पास फॉर्मूला है कीटोन्स का। अब इन सारी फैमिलीज को हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम Alcohols के बारे में डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर के अंदर हम इन सारे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर हम Alcohols की बात करते हैं तो Alcohols का फंक्शनल ग्रुप होता है OH। Alcohols का फॉर्मूला हो जाएगा C N H two N. और अगर इसी तरह से फिनॉल्स की बात करें तो फिनॉल्स के अंदर बेंजीन रिंग के ऊपर OH मौजूद होता है, फिनॉल, और इसी का एक और नाम है कार्बोलिक एसिड। अभी तक आप ये सब बातें जान चुके होंगे कि इन सब के अंदर अल्काइल ग्रुप कॉमन है। अल्काइल ग्रुप का फॉर्मूला होता है C N H two N plus one. अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्ट हो जाता है, अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्ट हो जाता है किसी हाइड्रोजन से तो ये बन जाएगा अल्केन। अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्ट हो जाता है किसी हैलोजन ग्रुप के साथ तो ये बन जाएगा अल्काइल हैलाइड।
और अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्ट हो जाता है किसी OH ग्रुप के साथ में तो ये कहलाएगा अल्कोहल। और अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्ट हो जाता है किसी ऑक्सीजन, फिर वो ऑक्सीजन कनेक्ट हो एक और अल्काइल ग्रुप से, तो ये कहलाएगा ईथर। और अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्ट हो जाता है CHO group के साथ तो ये कहलाएगा अल्डिहाइड। अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्ट हो जाता है कार्बन के साथ, कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन से, और फिर ये कार्बन अटैच्ड है एक और अल्काइल ग्रुप के साथ, यानी कि कैटेनेटेड कार्बन के साथ अटैच्ड है, तो फिर ये कहलाएगा कीटोन्स। अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्टेड है COOH group के साथ तो ये कहलाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। और इसी तरह से अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्टेड है C double bond with O, फिर साथ में एक और ऑक्सीजन, और वो ऑक्सीजन फिर कनेक्टेड है एक और अल्काइल ग्रुप से, तो ये कहलाएगा ईस्टर। अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्ट हो एक अमाइन ग्रुप के साथ तो ये कहलाएगा अल्काइल अमाइन। और इसी तरह से अगर ये अल्काइल ग्रुप कनेक्ट हो किसी अमाइन ग्रुप के साथ, लेकिन उस अमाइन ग्रुप के साथ कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ भी जुड़ा हो, जैसे कि अल्काइल ग्रुप कार्बन के साथ, कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन से, और फिर ये कार्बन जुड़ा है एक अमाइन ग्रुप के साथ, तो ये कहलाएगा अल्काइल अमाइड। हम यहाँ तक अल्काइल ग्रुप को काफ़ी डिस्कस कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम सिर्फ Alcohols के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए ज़रा Alcohols को डिस्कस करते हैं। Alcohols, इसका जनरल फार्मूला है ROH। हमारे पास Alcohols की तीन टाइप्स होती हैं। अगर हम क्लासिफिकेशन ऑफ Alcohols की बात करें, क्लासिफिकेशन ऑफ Alcohols की अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास Alcohols की तीन टाइप्स होती हैं। पहली टाइप का नाम है मोनोहाइड्रिक Alcohols, मोनोहाइड्रिक Alcohols। दूसरी टाइप का नाम है डायहाइड्रिक Alcohols। तीसरी टाइप का नाम है ट्राईहाइड्रिक Alcohols, ट्राईहाइड्रिक Alcohols। इसी तरह से Alcohols की एक टाइप और भी होती है जिसको कहा जाता है पॉलीहाइड्रिक Alcohols। तो कुल मिला के हमारे पास चार टाइप्स हो गई। पहली टाइप का नाम है मोनोहाइड्रिक Alcohols। मोनोहाइड्रिक Alcohols का मतलब यह है कि यहाँ पर एक OH ग्रुप ही होगा, OH ग्रुप एक से ज़्यादा नहीं होगा। अगर हम डायहाइड्रिक Alcohols की बात करें तो डायहाइड्रिक Alcohols में दो OH ग्रुप मौजूद होंगे, ट्राईहाइड्रिक Alcohols में तीन OH ग्रुप यानी कि तीन हाइड्रोक्सो ग्रुप इसके अंदर मौजूद होंगे, और पॉलीहाइड्रिक Alcohols में थ्री प्लस OH ग्रुप्स भी मौजूद हो सकते हैं, जैसे कि चार OH ग्रुप मौजूद हो सकते हैं और इसी तरह पाँच और इसी तरह से छः या सात वगैरह। तो अगर हम बात करते हैं मोनोहाइड्रिक Alcohols की, इसकी एग्जाम्पल्स हो जाएगी हमारे पास C H three C फिर सी एच थ्री ऊपर लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है सी एच थ्री और साथ में एक ही ओ एच ग्रुप यहाँ पर अटैच्ड है, तो इसका नाम क्या होगा? इसका नाम हो जाएगा टर्शरी। टर्शरी इसलिए क्योंकि ये वाला जो कार्बन है, ये वाला कार्बन टर्शरी है और ये कार्बन तीन कार्बन के साथ अटैच है, तो इसलिए कहलाएगा टर्शरी। टोटल कार्बन एटम्स हो जाएंगे यहाँ पर चार, तो वन टू थ्री फोर, तो पूरा नाम हो जाएगा टर्शरी ब्यूटाइल। OH ग्रुप है तो पूरा नाम हो जाएगा टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल। लेकिन क्योंकि ये एक मुश्किल एग्जाम्पल थी तो हम एक और एग्जाम्पल की बात करते हैं। लेट से हमारे पास लिखा हुआ है सी एच थ्री, फिर सी एच टू और साथ में ओ एच ग्रुप लिखा हुआ है, तो इसका नाम क्या होगा? C H three C H two का नाम हो जाएगा इथाइल और ओ एच का नाम, ओ एच फंक्शनल ग्रुप है अल्कोहल का, तो ये कहलाएगा इथाइल अल्कोहल। अभी हम Alcohols की आई यू पी ए सी नेमिंग के ऊपर भी बात करते हैं। फिलहाल बात करते हैं डायहाइड्रिक Alcohols की। डायहाइड्रिक Alcohols में दो ओ एच ग्रुप मौजूद होंगे। हमारे पास एक एग्जाम्पल है, लेट से C H two C H two और फिर दोनों कार्बन के साथ एक एक ओ एच ग्रुप अटैच्ड है। अब यहाँ पर इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा इथाइलिन ग्लाइकोल। इथाइलिन ग्लाइकोल इसका कॉमन नेम है। आई यू पी ए सी नेम हम इसका अभी डिस्कस करने लगे हैं थोड़ी सी देर के बाद। अगर हम बात करते हैं ट्राईहाइड्रिक Alcohols की, तो ट्राईहाइड्रिक Alcohols में तीन ओ एच ग्रुप मौजूद होंगे, जैसे कि एक कार्बन, ये दूसरा कार्बन, ये तीसरा कार्बन और सबके साथ एक एक ओ एच ग्रुप अटैच्ड है। वैलेंसीज आप फिल कर सकते हैं, यहाँ पर आ जाएंगे दो हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन और यहाँ पर आ जाएंगे दो हाइड्रोजन। अब बात करते हैं पॉलीहाइड्रिक Alcohols की, तो देखिए पॉलीहाइड्रिक Alcohols में तीन से ज़्यादा ओ एच ग्रुप मौजूद होने चाहिए, जैसे कि एक कार्बन, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। ये हमने पांच कार्बन कर लिया, बल्कि छः कार्बन कर लेते हैं। और उसके बाद ओ एच ग्रुप एक, दो, लेट से यहाँ पर नहीं है, तीन और फिर यहाँ पर है चार, तो चार ओ एच ग्रुप यहाँ पर मौजूद हैं। अब इनकी वैलेंसीज फिल कर लेते हैं। ये हो जाएंगे दो हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, फिर दो हाइड्रोजन, यहाँ पर तीन हाइड्रोजन आएंगे, यहाँ पर आएगा एक हाइड्रोजन और यहाँ पर आ जाएंगे दो हाइड्रोजन। हमने इनकी वैलेंसीज फिल कर ली हैं। आई यू पी ए सी नेमिंग की अब हम बात करने लगे हैं, तो आई यू पी ए सी नेमिंग के रूल्स क्या हैं। अगर आप आई यू पी ए सी नेमिंग सारी फैमिलीज की जानना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, playlist की लिंक मौजूद है, वहाँ पर आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बेसिक्स की वीडियो मिल जाएगी। उसके अंदर सेकंड पार्ट में आई यू पी ए सी नेमिंग सारी डिस्कस की गई है, उसी में Alcohols की भी आई यू पी ए सी नेमिंग है, आप वहाँ पे जाके डिस्कस कर सकते हैं, वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन हम बात करते हैं थोड़ी सी आई यू पी ए सी नेमिंग की। यहाँ पर आई यू पी ए सी नेमिंग कैसे करते हैं Alcohols की। हमारे पास कोई भी फंक्शनल ग्रुप है, सॉरी Alcohols का फंक्शनल ग्रुप है OH, तो OH ग्रुप जहाँ से नियरेस्ट होगा हम नंबरिंग वहाँ से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो लॉन्गेस्ट चेन को सिलेक्ट कर लेंगे। जब लॉन्गेस्ट चेन को सिलेक्ट करेंगे तो OH ग्रुप चेन के अंदर नहीं आएगा, नंबरिंग वहाँ से स्टार्ट हो जाएगी जहाँ से OH ग्रुप करीब है। ब्रांचेस को पहले नाम देंगे और पेरेंट चेन, चेन को बाद में नाम देंगे। तो ये सारे रूल्स अब हमें याद ही हैं। तो हमने लिखा एक कार्बन है यहाँ पर, लेट से ये दूसरा कार्बन है और यहाँ पे तीसरा कार्बन है, और इसी तरह से OH ग्रुप यहाँ पर मौजूद है।
और यहाँ पर लिखा हुआ है सी एच थ्री और यहाँ पर एक हाइड्रोजन अटैच्ड है। अब देखें यहाँ पर मैंने एक चेन बना लिया, अब हमने इसकी आई यू पी सी नेमिंग करनी है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करेंगे। हमारे पास फंक्शनल ग्रुप करीब पड़ा है राइट हैंड साइड से, तो हम नंबरिंग यहाँ से स्टार्ट करेंगे वन टू थ्री और फोर। अब ये क्या हो जाएगा, सेकंड पोजीशन पर OH ग्रुप आ रहा है, टोटल कार्बन एटम से चार, तो ये हो जाएगा टू ब्यूटेन तक लिखेंगे, लेकिन आखिर का ई हटा देंगे और Alcohols का सफिक्स यूज़ करेंगे। Alcohols का सफिक्स क्या होता है, Alcohols का सफिक्स होता है ओ एल, तो यहाँ पे ये पूरा नाम हो जाएगा टू ब्यूटानॉल। इसी तरह से अब हम आते हैं ऊपर की तरफ, इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा, दो कार्बन है तो ये कहलाएगा इथाइल, या इथाइल के बजाय हम इसको इथेन भी कह सकते हैं, इथेन। और इथेन करने के बाद आखिर का ई हटा दें और ओ एल लगा दें तो ये बन जाएगा इथानॉल। सिमिलरली यहाँ पर हमारे पास लिखा हुआ है टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल। अगर हमें इसकी आई यू पी सी नेमिंग करनी है तो हम इसकी आई यू पी सी नेमिंग कैसे करेंगे, सबसे पहले हम लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करेंगे, वो हमने कर ली। नंबरिंग वहाँ से स्टार्ट करेंगे जहाँ से OH ग्रुप करीब हो। यहाँ पर ब्रांच और फंक्शनल ग्रुप यानी कि OH दोनों सेम पोजीशन से आ रहे हैं, तो हम कहीं से कहीं से भी नंबरिंग स्टार्ट कर सकते हैं। अब हमने क्या किया, सेकंड पोजीशन पर आ रहा है मिथाइल, तो इसका नाम हो जाएगा टू मिथाइल। और उसका सेकंड पोजीशन पर OH ग्रुप मौजूद है और तीन कार्बन है, तो ये कहलाएगा two methyl two propanol, two methyl two propanol, इसका सही आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं, हमारे पास यहाँ पर लिखा हुआ है सी एच टू ग्रुप दो मरतबा लिखा हुआ है और साथ में OH ग्रुप भी दो मरतबा है। तो अब यहाँ पर ज़रा चेक करें, हमारे पास OH ग्रुप आ रहा है फर्स्ट पोजीशन पर और सेकंड पोजीशन पर, तो इसका नाम हो जाएगा वन टू, दो कार्बन है तो ये हो जाएगा इथेन, हम इसको कहेंगे इथाना। दो मरतबा OH ग्रुप है तो कहलाएगा डाई और साथ में ओल। डाई इथानॉल नहीं कहलाएगा, ये कहलाएगा इथाना डाई ओल। डाई इथानॉल का तो सीधा सीधा मतलब ये हो गया कि इथानॉल ग्रुप, इथानॉल दो मरतबा है, इथानॉल दो मरतबा नहीं है, इथान इथेन एक ही मरतबा है, यानी कि दो कार्बन एक ही मरतबा है, सिर्फ इसके अंदर फंक्शनल ग्रुप दो मरतबा है, तो कहलाएगा इथाना डाइओल। अब इसी तरह से यहाँ पर आई यू पी सी नेमिंग करते हैं इस कंपाउंड की, तो यहाँ पे नंबरिंग कैसे स्टार्ट करेंगे, फंक्शनल ग्रुप फर्स्ट पोजीशन पे आ रहा है तो नंबरिंग हम करेंगे लेफ्ट हैंड साइड से, तो जाएगा वन टू थ्री फिर फोर फाइव और सिक्स। अब हमारे पास फंक्शनल ग्रुप आ रहा है चार जगहों पे, तो हम इसको इस तरह से करेंगे वन फिर टू फिर फोर फिर उसके बाद five, one two four five, total carbon हो गया छः, तो हो जाएगा हेक्साना। और उसके बाद चार का चार मरतबा फंक्शनल ग्रुप है, ये कहलाएगा टेट्रा और साथ में कहलाएगा ओल, तो ये कहलाएगा one two four five hexana tetra ol, ये इसका आई यू पी सी नेम होगा। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर सी एच टू सी एच और सी एच टू की, तो यहाँ पे वन टू थ्री, इसकी नेमिंग कैसे हो जाएगी, इसकी नेमिंग हो जाएगी one two three propana propana triol. I hope कि आपको यहाँ पर आई यू पी सी नेमिंग तो समझ आ गई होगी। आई यू पी सी नेमिंग से अब आगे बढ़ते हैं। हमने अभी तक ये डिस्कस किया कि Alcohols की क्लासिफिकेशन चार टाइप से चार टाइप से की जा सकती है, मतलब Alcohols की चार टाइप्स होती हैं। एक है monohydric alcohols, dihydric alcohols, trihydric alcohols और पॉलीहाइड्रिक Alcohols.
अगर हम मोनोहाइड्रिक Alcohols को फर्दर क्लासीफाई करें तो हमारे पास मोनोहाइड्रिक Alcohols की तीन क्लासिफिकेशन और हो जाएंगी। मोनोहाइड्रिक Alcohols की तीन क्लासिफिकेशन और हो जाएंगी। पहली क्लासिफिकेशन कहलाएगी प्राइमरी, प्राइमरी Alcohols, फिर दूसरी कहलाएगी सेकेंडरी Alcohols, सेकेंडरी Alcohols और तीसरी कहलाएगी टर्शरी Alcohols। प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी में क्या फ़र्क है? प्राइमरी के अंदर OH ग्रुप जिस कार्बन से अटैच्ड होगा वो कार्बन एटम सराउंडिंग में एक ही अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड होगा या एक भी अल्काइल ग्रुप से अटैच नहीं होगा। अगर हम बात करते हैं एक अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड है तो ये कहलाएगा वन डिग्री अल्कोहल। अगर एक भी अल्काइल ग्रुप से अटैच नहीं है तो फिर ये कहलाएगा जीरो डिग्री अल्कोहल। लेकिन आमतौर पे जीरो डिग्री अल्कोहल को भी वन डिग्री अल्कोहल ही कहा जाता है। अब अगर हम OH ग्रुप की बात करते हैं, OH ग्रुप जिस कार्बन से अटैच्ड है ये कार्बन कहलाएगा alpha carbon. Alpha carbon surrounding में एक अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड है तो कार्बन की वैलेंसीज फिल करने के लिए हमें यहाँ पे दो हाइड्रोजन्स लगाने पड़ेंगे। अब यहाँ पे एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। लेट्स से हमारे पास अल-, अल्काइल ग्रुप अटैच्ड है, इथाइल ग्रुप, तो ये हो जाएगा C H three C H two, फिर साथ में एक और सी एच टू और एक ओ एच ग्रुप अटैच्ड है। तो बना इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा? इसका नाम हो जाएगा प्रोपाना, इसका नाम हो जाएगा प्रोपेन तक लिखेंगे हम, प्रोपेन, और आखिर का ई हटा देंगे तो ई हटाने के बाद ये बन जाएगा प्रोपानॉल। ठीक है, अब अगर इसकी एक और एग्जांपल की बात कर लेते हैं, लेट से हमारे पास लिखा हुआ है ओ एच ग्रुप अटैच्ड है मिथाइल ग्रुप के साथ। अब इस कार्बन को देखा जाए तो ये कार्बन सराउंडिंग में किसी और अल्काइल ग्रुप से अटैच नहीं है, तो ये कहलाएगा मीथानॉल क्योंकि एक ही कार्बन है। इसको जीरो डिग्री और वन डिग्री दोनों कहा जाता है। अगर हम सेकेंडरी की बात करते हैं तो सेकेंडरी Alcohols वो होते हैं जिसके अंदर OH ग्रुप जिस कार्बन से अटैच्ड है वो कार्बन सराउंडिंग में दो अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड होगा। यहाँ पे कार्बन के साथ हाइड्रोजन भी लगा हुआ है, एक हाइड्रोजन लगा हुआ है, वैलेंसीज कंप्लीट है। इसकी अगर हम एग्जाम्पल की बात करते हैं तो OH ग्रुप एक कार्बन से अटैच्ड है, उस कार्बन के साथ में एक हाइड्रोजन और सराउंडिंग में लेट से मिथाइल ग्रुप अटैच्ड है और एक जगह पे इथाइल ग्रुप अटैच्ड है, सी एच टू और साथ में लिखा हुआ है सी एच थ्री। अब इनकी आई यू पी ए सी नेमिंग कैसे करेंगे, तो सबसे पहले तो हम कार्बन एटम्स की लॉन्ग चेन सेलेक्ट करेंगे। एक बात हमारे ध्यान में रहनी चाहिए कि अगर फंक्शनल ग्रुप में कार्बन नहीं आता तो फंक्शनल ग्रुप को चेन के अंदर इंक्लूड नहीं किया जाता। हमने यहाँ पे लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करी। अब हमारे पास एक नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट हो जाएगी, जहाँ से OH ग्रुप करीब पड़ रहा होगा। तो अगर हम नंबरिंग स्टार्ट करते हैं लेफ्ट हैंड साइड से तो यहाँ पे OH ग्रुप करीब पड़ रहा है, सेकंड पोजीशन पे आ रहा है। अगर हम राइट हैंड साइड से बॉटम से स्टार्ट करते हैं तो फंक्शनल ग्रुप हमारे पास थर्ड पोजीशन पर आएगा और वो गलत हो जाएगी नंबरिंग। तो फिलहाल नंबरिंग हो जाएगी वन टू थ्री फोर। अब इसकी नंबरिंग कर ली हमने। आई यू पी ए सी नेमिंग के अंदर हम पहले देखेंगे फंक्शनल ग्रुप कौन सी पोजीशन पर आ रहा है, तो फंक्शनल ग्रुप आ रहा है सेकंड पोजीशन पर। Total number of carbon atoms है चार, तो ये हो जाएगा टू ब्यूटेन और आखिर में ओ लगा देंगे तो ये हो जाएगा टू ब्यूटानॉल। मेरा ख्याल है अब तक आपको आईयूपीएसी नेमिंग समझ में आ गई होगी। अब हम टर्शरी अल्कोहल की बात करते हैं। तो टर्शरी अल्कोहल वो होता है जिसके अंदर फंक्शनल ग्रुप यानी कि OH जिस कार्बन से अटैच्ड है वो कार्बन सराउंडिंग में तीन अल्काइल ग्रुप से अटैच्ड होगा। यानी कि एग्जाम्पल के तौर पे OH ग्रुप लेट से यहाँ पर एक कार्बन से अटैच्ड है, फिर एक सी एच थ्री ग्रुप से, फिर दोबारा एक और सी एच थ्री ग्रुप से और दोबारा सी एच थ्री ग्रुप से अटैच्ड होगा। अब यहाँ पर इसकी आईयूपीएसी नेमिंग की बात करेंगे तो इसकी नंबरिंग कहीं से भी आप कर सकते हैं, वन टू थ्री। सेकंड पोजीशन पर आ रहे हैं मिथाइल, तो ये हो जाएगा टू मिथाइल और साथ में टू प्रोपानॉल। Alcohols की हमने क्लासिफिकेशन भी डिस्कस कर ली, मोनोहाइड्रिक, डायहाइड्रिक, ट्राइहाइड्रिक के हवाले से भी हमने सारी क्लासिफिकेशन डिस्कस कर ली और प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी के बारे में भी हमने डिस्कस कर लिया। अब हम बात करते हैं एक ऐसे टेस्ट की जो कि आपसे पूछा जा सकता है, इंटरमीडिएट के एग्जाम से भी पूछा जा सकता है और इसको एमसीक्यूज के अंदर भी पूछा जा सकता है। ये टेस्ट कहलाता है लूकस टेस्ट। अब ये लूकस टेस्ट क्या है? लूकस टेस्ट डिस्टिंग्विश टेस्ट है Alcohols को डिस्टिंग्विश करने के लिए, Alcohols के अंदर ये फर्क करने के लिए कौन सा टर्शरी है, कौन सा सेकेंडरी और कौन सा प्राइमरी। तो अल्को लूकस टेस्ट है distinguish test of alcohols, distinguish test of alcohols. ये बहुत आसान सा टेस्ट है। इस टेस्ट में क्या होता है कि हमारे पास लेट से हमारे पास तीन Alcohols हैं, अलग अलग टेस्ट ट्यूब्स के अंदर मौजूद हैं। मतलब आपको केमिस्ट्री की लैब के अंदर तीन Alcohols अलग अलग टेस्ट ट्यूब में दिए गए और उन तीनों टेस्ट ट्यूब में कोई सा एक टर्शरी है, कोई सा एक सेकेंडरी है और कोई सा एक प्राइमरी है। तो आप कैसे डिफरेंस करेंगे, कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे? आप तीनों Alcohols को रिएक्ट करवाएंगे HCl के साथ में। यहाँ पर लेट से मैं लिख देता हूँ, अल्कोहल को आपने रिएक्ट करवाया किस चीज़ के साथ में, HCl के साथ, और उसने HCl के साथ इमीडिएट रिएक्शन किया in the presence of zinc chloride. Zinc chloride की प्रेजेंस में उसने क्या किया, इमीडिएटली रिएक्शन कर लिया, फौरन से रिएक्शन कर लिया। इमीड एक सेकेंड, इसकी स्पेलिंग ठीक लिख दूँ, इमीडिएटली उसने फौरन से रिएक्शन किया और बनाया अल्काइल हैलाइड और साथ में वाटर फॉर्म हुआ। तो ये वाला अल्कोहल कहलाएगा टर्शरी अल्कोहल। टर्शरी अल्कोहल जो होगा वो फौरन रिएक्ट कर जाएगा। अगर हम बात करें, आपने दोबारा अल्कोहल को रिएक्ट करवाया HCl के साथ, लेकिन अब उसको थोड़ा टाइम लगा। कितना टाइम लगा? पाँच से दस मिनट का टाइम लग गया। और in the presence of zinc chloride ये वाला रिएक्शन हुआ, तब जाके हमारे पास अल्काइल हैलाइड फॉर्म हुआ और साथ साथ में वाटर फॉर्म हुआ। तो ये वाला अल्कोहल कहलाएगा सेकेंडरी अल्कोहल। इसी तरह से अगर हम बात करें, आपने अल्कोहल को रिएक्ट करवाया HCl के साथ in the presence of zinc chloride, लेकिन अब की मर्तबा रिएक्शन हुआ ही नहीं या उस रिएक्शन को प्रोसीड करने के लिए हमें हीट करने की ज़रूरत पड़ी, या तो हीट करने की ज़रूरत पड़ी हमें या कोई रिएक्शन ही नहीं हुआ, तो ये अल्कोहल कहलाएगा प्राइमरी अल्कोहल। नतीजा क्या होगा कि हमारे पास अल्काइल हैलाइड ही फॉर्म होगा और साथ साथ में वाटर फॉर्म होगा, लेकिन ये बहुत स्लो रिएक्शन है, तो ये वाला अल्कोहल कहलाएगा प्राइमरी अल्कोहल। अगर OH ग्रुप अटैच्ड हो किसी एरोमेटिक कंपाउंड के साथ, यानी कि बेंजीन रिंग के ऊपर अटैच्ड हो लेट से, तो फिर ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा फिनॉल। अब फिनॉल का तस्करा तो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे, लेकिन हम फिनॉल को यहाँ पे डिस्कस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि फिनॉल और Alcohols की नेचर के बारे में पूछा जाता है। Alcohols एसिडिक होते हैं, बेसिक होते हैं या Alcohols एम्फोटेरिक होते हैं। सिमिलरली फिनॉल्स एसिडिक होते हैं, बेसिक होते हैं या एम्फोटेरिक होते हैं, इसके बारे में पूछा जाता है। अगर हम Alcohols की बात करें तो Alcohols एम्फोटेरिक इन नेचर होते हैं, एम्फोटेरिक इन नेचर होते हैं, यानी कि ये डुअल नेचर रखते हैं। डुअल नेचर इधर एसिडिक भी बिहेव कर सकते हैं ये और बेसिक भी बिहेव कर सकते हैं, जबकि फिनॉल्स जो होते हैं वो फिनॉल्स एसिडिक इन नेचर होते हैं सिर्फ। अब हम एसिडिक इन नेचर को कैसे डिफाइन कर सकते हैं, बहुत आसान सी चीज़ है। एसिडिक वो है जो कि H प्लस आयन लॉस करता है, लॉस H प्लस आयन। अगर हम बात कर रहे हैं Alcohols की, तो Alcohols एम्फोटेरिक इन नेचर है, यानी कि ये लॉस कर सकते हैं H प्लस आयन भी और ये लॉस कर सकते हैं OH माइनस आयन भी। डिपेंड करता है कि ये कौन सी स्पीशीज के साथ में या कौन से सब्सटेंस के साथ में ये रिएक्ट कर रहे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है boiling point of which alcohol will be higher. इनमें कौन से अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। अब हमारे पास एक अल्कोहल स्ट्रेट चेन में गिवन है और दूसरा अल्कोहल ब्रांच्ड चेन के अंदर, ब्रांच्ड चेन के अंदर है और ये स्ट्रेट चेन के अंदर है। अगर हम स्ट्रेट चेन का सरफेस एरिया देखेंगे तो यहाँ पर सरफेस एरिया ज़्यादा है, सरफेस एरिया यहाँ पर ज़्यादा है। आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो पूरी चेन है इसका सरफेस एरिया ज़्यादा है, जबकि जो ब्रांच चेन है इसका सरफेस एरिया कम है। अगर हम बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो बॉइलिंग पॉइंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सरफेस एरिया के। जितना सरफेस एरिया ज़्यादा होता है बॉइलिंग पॉइंट उतना ही बढ़ जाता है, यानी कि जो स्ट्रेट चेन है इसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा और जो ब्रांच्ड चेन है इसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा उसकी वोलेटाइलिटी ज़्यादा होगी, यानी वो ज़्यादा वोलेटाइल कंपाउंड होगा, और जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा उसकी वोलेटाइलिटी कम हो जाएगी।
कितनी मुश्किल बातें कर रहा हूँ, इसको आसान अल्फाज में समझाता हूँ। वोलेटाइलिटी कम हो जाएगी। अब अगर मैं इसको आसान अल्फाज में समझाऊं तो देखें जो स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन है, यानी जो स्ट्रेट चेन एक तरह से अल्कोहल है, इसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है। अगर इसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है तो ये देर से बॉईल होगा, देर से वेपर्स बनाएगा और इसीलिए इसकी प्राइस कम हो जाएगी क्योंकि ये लेस वोलेटाइल है। हमारे पास उन हाइड्रोकार्बन्स की या उन कंपाउंड्स की प्राइस ज़्यादा होती है जो कि जल्दी से बॉईल हो जाते हैं और जिनके वेपर्स जल्दी फॉर्म हो जाते हैं या जो ज़्यादा वोलेटाइल होते हैं। इसीलिए स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन जो है वो कम प्राइस पे बिकता है और ब्रांच चेन हाइड्रोकार्बन ज़्यादा प्राइस में बिकता है। इसी तरह से अगर हम गैसोलीन की बात करें तो पेट्रोल की रिफॉर्मिंग की जाती है क्योंकि पहले पेट्रोल स्ट्रेट चेन के अंदर होता है तो उसका बॉइलिंग पॉइंट होता है ज़्यादा, उसकी वोलेटाइलिटी हो जाती है कम, देर से देर से बॉयल होगा, लेस वोलेटाइल होगा, तो उसको स्ट्रेट चेन से कन्वर्ट कर दिया जाता है ब्रांच चेन के अंदर ताकि वो ज़्यादा एफिशिएंट हो जाए, उसका ऑक्टेन नंबर बढ़ जाए। उम्मीद है कि यहाँ तक आपको समझ में आ ही गया होगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Alcohols और ईथर में किसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा? अगर हमारे पास एक अल्कोहल गिवन है, लेट से कि C two H five O H, कोई भी अल्कोहल गिवन हो सकता है। यहाँ पे हमें गिवन है इथाइल अल्कोहल, जिसको हम इथानॉल भी कह सकते हैं, इथाइल अल्कोहल या इथानॉल यहाँ पर गिवन है। सिमिलरली एक ईथर गिवन है C H three O C H three. अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो दोनों का फॉर्मूला सेम है, दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो जाएगा C two H six O, क्योंकि दोनों जगह पर दो कार्बन है, छह हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, मॉलिक्यूलर मास सेम है, लेकिन फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट डिफरेंट है। जैसे कि C two H five O H alcohol का फंक्शनल ग्रुप रखता है यहाँ पे ओ एच, और ईथर के अंदर ऑक्सीजन फंक्शनल ग्रुप है। अब हमसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट किसका ज़्यादा होगा, तो आप ये बात मान लीजिए कि Alcohols में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, Alcohols में होती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बढ़ जाती हैं। हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहाँ पर प्रेजेंट होती है जिसकी वजह से intermolecular forces of attraction, intermolecular forces of attraction यहाँ पर बढ़ जाएंगी, जिसकी वजह से Alcohols का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। अगर हम ईथर की बात करते हैं तो ईथर के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होती, नो हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इसी, इसी वजह से इसके अंदर less intermolecular force of attraction होगी। I M F O A का मतलब है less intermolecular force of attraction इसके अंदर कम होगी, जिसकी वजह से इसका बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा। यहाँ पे हम Alcohols को और ईथर को डिस्कस कर चुके हैं। अगर हम Alcohols की फैमिली में बात करते हैं तो हमारे पास प्राइमरी Alcohols में दो बेसिक दो बेसिक कंपाउंड्स हैं, एक तो मिथाइल अल्कोहल और दूसरा है इथाइल अल्कोहल। इनके बारे में आपसे एमसीक्यूज के अंदर पूछा जा सकता है। रिएक्शंस नहीं पूछे जाते हैं, इक्वेशंस नहीं पूछी जाती, प्रिपरेशंस नहीं पूछी जाती, केमिकल प्रॉपर्टीज नहीं पूछी जाती, हाँ डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज या छोटी छोटी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो आइए हम ज़रा छोटी चीज़ों को डिस्कस करते हैं।
अगर हम बात करते हैं यहाँ पे लेट से मिथाइल अल्कोहल और बात करते हैं इथाइल अल्कोहल की, तो मिथाइल अल्कोहल को वुड स्पिरिट भी कहा जाता है, वुड स्पिरिट भी कहा जाता है इसको, इसको कहा जाता है मिथानॉल और इसका फॉर्मूला होता है सी एच थ्री ओ एच। इसको प्रिपेयर किया जाता है वाटर गैस से, प्रिपेयर किया जाता है इसको from water gas. Water gas mixture होती है कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस का। इसको जब ज़्यादा हाई प्रेशर पे और ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे इसको हीट किया जाता है तो ये कन्वर्ट हो जाता है मिथाइल अल्कोहल के अंदर। हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पे ये कन्वर्ट हो जाएगा methyl alcohol C H three O H में। अगर हम बात करते हैं इथाइल अल्कोहल की, तो इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला हो जाता है C two H five O H और इसको तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। जैसे कि इथाइल अल्कोहल में एक टाइप कहलाती है डीनेचर्ड अल्कोहल, डीनेचर्ड अल्कोहल, एक कहलाता है रेक्टिफाइड स्पिरिट और एक होता है हमारे पास absolute alcohol, absolute alcohol. Absolute alcohol वो अल्कोहल है जो कि ड्रिंकिंग पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अंदर 99.99% इथाइल अल्कोहल मौजूद होता है। अगर हम बात करते हैं रेक्टिफाइड स्पिरिट की, तो रेक्टिफाइड स्पिरिट के अंदर 92 टू 95% इथानॉल मौजूद होता है। अगर हम डीनेचर्ड अल्कोहल की बात करें तो डीनेचर्ड अल्कोहल में 85% इथानॉल मौजूद होता है। डीनेचर्ड अल्कोहल का क्या मतलब है? डीनेचर्ड अल्कोहल को मिथाइलेटेड स्पिरिट भी कहते हैं और डीनेचर्ड अल्कोहल का सीधा सीधा मतलब ये हुआ कि अल्कोहल की नेचर को ख़राब किया गया, अल्कोहल को डिस्ट्रॉय किया गया। अब ऐसा क्यों करते हैं? इसके पीछे एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है। जैसे कि अगर हम बात करें, मान लीजिए कि कोई बेवरेजेस कंपनी है। अब बात करते हैं एब्सोल्यूट अल्कोहल की। एब्सोल्यूट अल्कोहल में 99.99% इथेनॉल मौजूद होता है और ये ड्रिंकिंग पर्पस के लिए यूज़ की जाती है। कोई भी गवर्नमेंट इस चीज़ को डिस्करेज करती है तो इसी वजह से उसके ऊपर हैवी टैक्सेस लग जाते हैं। अगर मान लीजिए कि अल्कोहल को, इथाइल अल्कोहल को ड्रिंकिंग पर्पस के लिए, एक सेकेंड, इसके ऊपर लग जाते हैं हैवी टैक्सेस। अगर इथाइल अल्कोहल को ड्रिंकिंग पर्पस के लिए यूज़ नहीं करना, एक इंडस्ट्री दूसरी इंडस्ट्री को बेचना चाहती है ड्रग्स बनाने के लिए, परफ्यूम्स बनाने के लिए, सैनिटाइजर्स बनाने के लिए, नेल पॉलिशेस बनाने के लिए, इस तरह के बहुत सारे यूजेस हैं इथाइल अल्कोहल के। तो इंडस्ट्री, एक इंडस्ट्री दूसरी इंडस्ट्री को इथाइल अल्कोहल नहीं बेचती, यानी एब्सोल्यूट अल्कोहल नहीं बेचती, बल्कि उसके अंदर मिथाइल अल्कोहल भी ऐड कर देती है, जिससे वो अल्कोहल हो जाता है डीनेचर्ड।
अब जब डीनेचर्ड अल्कोहल हो जाएगा 85% उसके अंदर इथेनॉल रह जाएगा और 11% उसके अंदर ऐड कर दिया जाएगा मिथाइल अल्कोहल। तो मिथाइल अल्कोहल जो होता है वो टॉक्सिक होता है, टॉक्सिक होता है और ये पॉइजनस होता है। अब ये पॉइजनस है, टॉक्सिक है, इसकी वजह से जो हमारे पास अल्कोहल रह जाएगी वो हो जाएगी अनफिट फॉर ड्रिंकिंग, यानी कि इसको ड्रिंकिंग पर्पस के लिए यूज़ नहीं किया जा सकता। जब अनफिट फॉर ड्रिंकिंग हो जाएगी तो उसके बाद अब टैक्सेस नहीं लगेंगे। तो इसी तरह से एक इंडस्ट्री दूसरी इंडस्ट्री को इथाइल अल्कोहल फरोख्त करेगी। आगे बढ़ते हैं, मिथाइल अल्कोहल और इथाइल अल्कोहल का टॉपिक हम यहाँ पर एंड करते हैं। सिर्फ छोटी सी चीज़ को हम ये समझ, अ, समझ लेते हैं कि मिथाइल अल्कोहल ब्लाइंडनेस कॉज करती है। ब्लाइंडनेस यानी कि मिथाइल अल्कोहल के जो वेपर्स हैं इसकी वजह से इंसान की, किसी भी इंसान की बिनाई जा सकती है, ब्लाइंडनेस कॉज हो सकती है। इथाइल अल्कोहल के भी बहुत सारे यूजेस हैं, उसको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सिर्फ इतना समझ लीजिए कि इथाइल अल्कोहल और मिथाइल अल्कोहल की केमिकल प्रॉपर्टीज़ पेपर्स में नहीं आती, तो उसको हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम फिनॉल्स के बारे में ज़्यादा डिस्कस करेंगे। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।